हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी को मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी ठीक ठाक ही होंगे। और अभी मैं ऊपर आई हूँ और जो त्यौहार मैं आप लोग को बोल रही थी ना, कल नुआखाई है तो हमारे यहाँ ना, हमारे घर के बाहर ही बहुत सारा मार्केट लगा हुआ है नुआखाई की वजह से। तो मैंने सोचा कि आप लोग को थोड़ा सा दिखाती हूँ। तो चलिए फिर मैं दिखाती हूँ आप लोगों को कि क्या क्या है।
और यहाँ पे देखिए हमारे घर के बाहर ही बहुत सारे सब्जियों का जो बाज़ार है वो लगा हुआ है, मार्केट जो कि। तो वैसे तो नहीं लगता है हर दिन, कभी कभार जैसे कि त्यौहार के टाइम अभी लॉकडाउन में ये सब इस तरीके से लगाकर यहाँ पे अपने सब्ज़ी वगैरह बेच रहे हैं। तो इधर भी बैठे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे ना एक पेड़ है तो इसीलिए अच्छे से नहीं दिख रहा। और यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं तो अच्छा नहीं लगता वीडियो करना, तो इसीलिए मैं थोड़ा बहुत करके आप लोग को दिखा रही हूँ, देखिए। और हस्बैंड को बोलूँगी अभी जाके कि वो जाके सब्ज़ी ले आएँ।
तो यहाँ पे ना बहुत सारे लोग हैं, जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ तो फिर देखने लगते हैं, तो इसीलिए मैं नहीं दिखा पाई और कुछ भी आपको। और हस्बैंड को बोलूँगी कि वो दिखाएँगे। बाहर ना, बाहर मतलब कि हमारे घर के बाहर ही बैठा हुआ है ये मार्केट, क्योंकि लॉकडाउन अभी चल रहा है तो नहीं, मार्केट जहाँ पे लगता है वहाँ पे नहीं लग रहा है अभी। तो और नुआखाई जो कि फेस्टिवल आ रहा है हमारा, तो उसमें तो सब लोग, वैसे हमारा ये छत्तीसगढ़ जो है वो उड़ीसा का बॉर्डर है, तो इसी वजह से ना इस त्यौहार को यहाँ पे भी माना जाता है। नहीं तो ये छत्तीसगढ़ का त्यौहार नहीं है, ये उड़ीसा का त्यौहार है, तो इसीलिए ही माना जाता है क्योंकि ये उड़ीसा से लग के है, मतलब कि बॉर्डर के बॉर्डर है उड़ीसा का, तो इसीलिए मानते हैं यहाँ पे। तो अभी ना मैं जा रही हूँ नहाने के लिए और हस्बैंड को बोलूँगी कुछ सब्जी वगैरह लेके आएंगे। और इस त्यौहार में हम लोग साथ में मिलके खाना बनाते हैं, जैसे कि मेरी जिठानी, मैं और जो लोग भी हमारे घर के, जैसे मेरी बड़ी जेठ जी और उनकी फैमिली जो होती है वो सब लोग भी आते हैं। लेकिन ना अभी लॉकडाउन है तो वो नहीं आ पा रहे हैं, नहीं तो वो सब लोग भी आते हैं और हम सब लोग मिलके अपना जो नुआखाई का त्यौहार है वो मनाते हैं। तो वो लोग तो अभी नहीं आ पाएंगे, तो हम दोनों फैमिली, मतलब कि मैं, हमारे फैमिली और मेरी जिठानी की, तो वो सब मिलके हम लोग ये नुआखाई का त्यौहार मनाएंगे। आप लोग को थोड़ा बहुत शूट करके ज़रूर दिखाऊंगी। और अब मेरी संबलपुरी में है तो मैं पूरा दिखाऊंगी कि हम लोग क्या क्या कर रहे हैं, क्या बनाए हैं, कुछ भी।
तो सब कुछ दिखाऊँगी। तो चलिए फिर मैं नहा के आती हूँ। और आज जो दिन है, आज सैटरडे है और कल संडे को नुआखाई है। और आज तारीख है, आज 22 तारीख है, 23 तारीख को नुआखाई है। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आप लोग को थोड़ी देर के बाद।
और अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बज रहे हैं अभी और अभी जस्ट हस्बैंड लेके आए हैं कुछ सामान। सामान मतलब कुछ भी उतना सब्ज़ी वगैरह नहीं लेके आए थे क्योंकि वो जब उठे ना वो काफ़ी जो मार्केट है वो उठ चुका था। तो बस आलू चाहिए थी मुझे क्योंकि मैंने कल ही अपनी सासू माँ से सब्ज़ी वगैरह मंगवाया था तो बस था सब कुछ। और ये जो त्यौहार का जो मार्केट है, जो भी हम लोग ख़रीदारी करते हैं, मेरी सासू माँ ही करती हैं मतलब उनके पैसों से किया जाता है क्योंकि वैसे तो शुरू से ही ये सब चल रहा है तो इसीलिए। तो यहाँ पे मैं बैगन को अच्छे से भू, भूनना बोलते हैं ना उसको तो भरता बनाऊँगी। तो अच्छे से इसको मैंने कर लिया है, जो भी पकाना होता है गैस पर। तो बस, और हिंदी में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है मुझे तो कुछ भी मतलब कि अगर कुछ ऐसी बातें होती है जो कि मैं नहीं कह पाती हूँ तो आप लोग ना थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा उस बात को। तो देखिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, यहाँ पे मैं बनाऊँगी बैगन का भरता। और आज ना लाइट चली गई, अभी जस्ट ही चली गई है लाइट और इधर मेरा चावल भी पक रहा है। तो लेट हो चुका था आज और नहा के आने तक मेरा साढ़े दस बज गया था पूरा। तो नाश्ता वगैरह करने के बाद अभी मैं बना रही हूँ खाना। तो अभी मैंने तेल डाल के फिर जो सरसों, हरी मिर्च है वो डाला था, फिर प्याज डाला है और इसको अच्छे से भूनूँगी प्याज को और उसके बाद मैं यहाँ पे टमाटर डालूँगी। और टमाटर में कुछ सूखे मसाले भी डाल देंगे। और टमाटर मैंने जितना काटने को कहा था, हस्बैंड ने आज बहुत हेल्प की मेरी। कुछ जितने भी सब्ज़ी वगैरह मुझे काटना था वो सब कुछ काट दिए हैं। सब कुछ मतलब आलू मैंने बस दो आलू ही छीलने को कहा था। तो बस वो छील के बस रख दिए हैं, काटा नहीं है उसको। तो अभी मैं इसको चढ़ा के फिर अपना जो आलू है वो काट लूँगी, क्योंकि बैगन का भरता तो वैसे मैं खा लूँगी, वो भी खाते हैं, लेकिन ना आलू की भुंजिया बनाने से उनको अच्छा लगता है खाने में तो मैं उनके लिए आलू की भुंजिया बना लूँगी। और मैं तो वैसे आलू नहीं खा रही हूँ अभी। और जिनको भी वेट लॉस करना है ना तो वो लोग आलू मत खाइएगा, क्योंकि आलू से बहुत ज़्यादा वेट बढ़ता है। ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, ऐसा कहते हैं, सब लोग कहते हैं। तो बस उसी के वजह से मैं नहीं खा रही हूँ। तो बस टमाटर मेरा पक चुका था, टमाटर में मैंने नमक वगैरह जो भी डालना था मैंने डाल दिया था। और अभी बैगन को भी मैंने डाल दिया है और थोड़ी देर के लिए इसको अच्छे से पकने दूँगी। और भी मैं यहाँ पे आलू को भी काट रही हूँ और बस आलू काट के फिर भुंजिया बना दूँगी, फिर हम लोग कर लेंगे लंच।
अभी
और जल्दी जल्दी मैं आज देखिए ये पानी वाला जो चावल होता है वो मैंने बनाया था अपने लिए।
तो बस वही सब है आज लंच में। और तो चलिए फिर आप लोग भी खा लीजिए हमारे साथ। और ये जो सब्ज़ी अभी हस्बैंड ने दिया है वो मेरी जेठानी के यहाँ से लेके आए थे, जो क्या बोलते हैं उसको, मशरूम की सब्ज़ी, तो वही है।
को।
तो देखिए यहाँ पे रात का टाइम हो चुका है, तो अभी मैं यहाँ पे परवल आलू की भुंजिया बना रही हूँ। तो बस थोड़ा बहुत ही मैं दिखाऊँगी आपको। और उसके बाद मेरे पास ना जो चूड़ी है, मैंने जो पहने थे ना वो टूट गया है, क्योंकि ज़्यादा अगर कपड़े वगैरह मैं धो लेती हूँ ना तो जो चूड़ी है, जो कंगन है वो मतलब कि टूट जाता है ठीक से। कांच का होता है ना तो टूट जाता है, बहुत पतला पतला रहता है जो कांच की चूड़ियाँ होती हैं तो वो टूट जाता है। और मैं थोड़ा सा बड़ा साइज का पहनती हूँ तो इसीलिए, और थोड़ा छोटा साइज का पहनो ना उतना जल्दी नहीं टूटता है। और बड़ा साइज का क्या होता है ना वो इधर उधर होता रहता है, तो इसीलिए वो टूट जाता है जल्दी कहीं पे भी अगर लग जाए तो। तो यहाँ पे मैं पहन रही हूँ चूड़ी। और कल त्यौहार है तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि सुबह से ही हम लोग लग जाएंगे घर के जो काम है, पूजा पाठ वो बहुत सब कुछ मतलब कि करना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने सोचा आज जो भी काम है जितना हो पाएगा मैं आज ही निपटा दूँगी रात को, और सुबह बस नहा के फिर अपने काम में लग जाएंगे। वैसे तो दो जने हैं, दो जने मतलब मेरी जेठानी के साथ अगर हम साथ में कुछ करते हैं ना तो उतना ज़्यादा टेंशन नहीं लगता है, लेकिन अकेले कुछ करोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेंशन होती है। यही फ़ायदा होता है जॉइंट फैमिली का कि आप साथ में रहो ना तो जितना भी काम हो आपको उतना टेंशन नहीं होती है कि ये कैसे करूँगी वो कैसे करूँगी। अगर दो जने हैं ना तो आराम से काम ना बहुत अच्छे से निपट जाता है। तो यहाँ पे मैंने जो कपड़े वगैरह आज धोए थे ना, आज भी मैंने कुछ कपड़ों को धोया था बेडशीट को, तो उन्हीं सबको मैं अभी तय करके रख रही हूँ। और उधर मेरा जो परवल आलू है वो भी मैंने चढ़ा दिया है। पहले मैंने सोचा कि चलो वो होता रहेगा, इधर मैं अपना जो बाकी का काम है वो कर लूँगी। तो बस ये सब काम हो गया। और ये जो त्यौहार है वो इसलिए मनाते हैं हमारे यहाँ, इसलिए मनाते हैं क्योंकि ये एक भाईचारा जैसी चीज़ होती है ना, वही सब है। यहाँ पे हम चाहे लोग ना जहाँ पे भी रहते हों, जैसे कि घर के भाई जो भी लोग होते हैं जो कि बाहर नौकरी वगैरह करते हैं, वो सब लोग भी ना इस त्यौहार पे घर पे आते हैं। और कहीं पे भी हो वो लोग, लेकिन ना घर आते ही आते हैं। तो इस इस टाइम ना मेरी जेठ जी भी आते, लेकिन ना क्या हुआ लॉकडाउन की वजह से ही वो नहीं आ पाए हैं। तो अभी देखिए मैंने पूजा का सामान भी निकाला हुआ है ताकि इसको अच्छे से धो के रख दूँगी।
तो बस अभी मैंने अपना सारा काम ख़त्म कर दिया है और कपड़े वगैरह तय करके रख दिए हैं। बस मेरा परवल आलू जो है वो मैं अभी भून रही हूँ, नहीं हुआ है अभी तक। तो अभी साढ़े आठ या नौ बज रहे होंगे, नौ बज गए होंगे क्योंकि साढ़े आठ को तो मैंने ना स्टार्ट किया था खाना बनाना। वैसे घर का चावल था, दाल मैंने बस दाल और जो भुंजिया है वो बनाई है परवल आलू की। और अभी मैंने सारा काम कर लिया है और मैंने इसलिए मैं सारा कुछ जो निकाल के भगवान जी का जो भी बर्तन होता है वो निकाल के रख दी हूँ ताकि मैं अभी उसको साफ़ कर लूँ, क्योंकि सुबह ना कल त्यौहार है जो इतना नहीं होता कुछ भी ऐसा काम और जल्दी जल्दी सारा कुछ बनाना पड़ेगा कल सुबह उठते ही। और पता नहीं मैं इसमें डाल पाऊँगी कि नहीं हिंदी में, क्योंकि हिंदी के लोग उतना ज़्यादा नहीं समझते हैं नुआखाई किया है बोल के। अगर आप लोग चाहते हो देखना तो वैसे लैंग्वेज तो नहीं समझ पाओगे, लेकिन हाँ अगर आप लोग देखना चाहते हो तो मेरे संबलपुरी वीडियो देख सकते हो, तो उसमें मैं डालूंगी नुआखाई का जो भी कुछ होगा और कोशिश करूंगी कि इसमें भी थोड़ा बहुत मैं डाल पाऊँ। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद है आप सभी को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye, good night.